पवंदी प्राजन आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है पवंदी प्राजन युवा दिलों की धरकन बन चुके है उन्होंने अपनी सिंगिंग से सभी के दिलों में अपनी छाप छोड़ दी है पवंदी प्राजन और अरुनिता कांजिलाल से जुरी हर छोटी से छोटी खबर जानने के लिए इनके चाहने वाले बेकरार रहते हैं शो खत्म होने के बाद भी पवंदीप राजन और अडुनिता कांजिलाल का क्रेस इनके फैंस में बना हुआ है। इंडियनारल के मंच पर अपनी दमदार रुहानी आवाज के साथ साथ अपनी सिजलिंग केमेस्ट्री को ले कर मशुहूर हुए पवंदीप और अडुनिता आई दिन किसी ना किसी वज़ा से चर्चा में बने रहते हैं। इंडियनारल के सेट पर पनपा दोस्ती इन दोनों के बीच आज भी कायम है। आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं वो बाते जो शायद ही आप जानते होंगे। अरुनिता कांजिलाल का हाल बेहाल हो गया था। एक एपिसोड के दौरान पवंदीप राजन को रूम में कैद देखकर अरुनिता कांजिलाल रोने लगी थी। इस एपिसोड में आनंद जी गेस्ट बन कर आये थी। बंद कमरे में पवंदीप ने गीटार बजा कर पॉफ अरुनिता कांजिलाल की तरफ थी। अरुनिता कांजिलाल अपने दोस्त अपने पार्टनर को इस हाल में देखकर इमोशनल हो गय थी। पवंदीप राजन का ये हाल उससे देखा नहीं गया था। अंदर ही अंदर अरुनिता रो रही थी, हालाकि उन्होंने अपने आस्वों को छिपा लिया था। अरुनिता की दुआओं से पवंदी प्राजन ने कोरोना को मात दी और मंच पर वापस लोटा है। अरुनिता कांजिलाल अपने दोस्त पवंदीप की बहुत कियर करती हैं। अरुनिता हमेशा पवंदीप राजन की सलामती की दुआ मांगती हैं। दोनों में गहरा याराना है। पवंदीप राजन भी अपने क्राइम पार्टनर अरुनिता की फिक्र करते हैं साथी उनको मोटिवेट भी करते हैं बात करें अरुनिता और पवंदीप राजन की वर्क फ्रंड की तो दोनों इन दिनों अपने मुजिक कॉंसेट में बिजी हैं अरुदीप के फैंस उनके डुएट को सुनने के लिए बेताब रहते हैं दोनों अपनी मंत्रमुख्द करने वाली आवाज से सब के दिलों में बस कह है अरुनीता और पवंदीप हर कॉंसर्ट में अपनी आवाज का जादू चला कर सब का दिल चीत लेते हैं फिलहार इस वीडियो में इतना ही आप देखते रहे वियो वुल्फ को जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दे साथ ही हमारे फिल्जु पेज़ को भी लाइक कर दे वीडियो देखने के लिए शुक्रिया